अस्सलामुअलैकुम everyone, Anglo Urdu high school English medium. कक्षा नौ, हिंदी, क्या निराश हुआ जाए? हजारी प्रसाद द्विवेदी जी। प्रस्तुत निबंध को मैंने दो किस्त में समझाया है। चलिए हम पहली किस्त समझते हैं। प्रस्तुत निबंध के लेखक आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं। द्विवेदी जी हिंदी के प्रमुख निबंधकार, समीक्षक और सांस्कृतिक उपन्यासकार हैं। इनका नाम हिंदी साहित्य जगत में अत्यधिक आदर तथा सम्मान के साथ लिया जाता है। इस निबंध में आज के बदलते समाज तथा जीवन मूल्यों पर चर्चा की गई है। क्या निराश हुआ जाए? हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का जन्म सन 1907 ईस्वी में हुआ और उनका निधन सन उन्नीस सौ उनासी ईस्वी में हुआ था। मेरा मन कभी कभी बैठ जाता है। समाचार पत्र में ठगी, डकैती, चोरी, तस्करी और भ्रष्टाचार के समाचार भरे रहते हैं। आरोप प्रत्यारोप का कुछ ऐसा वातावरण बन गया है कि लगता है देश में कोई ईमानदार आदमी ही नहीं रह गया है। हर व्यक्ति संदेह की दृष्टि से देखा जा रहा है। जो जितने ही ऊँचे पद पर है, उनमें उतने ही अधिक दोष दिखाए जाते हैं। देखिए, लेखक हमें कहते हैं कि समाचार पत्र में ठगी, डकैती, चोरी, तस्कर, तस्करी और भ्रष्टाचार के समाचार भरे होते हैं। आरोप प्रत्यारोप प्रत्यारोप का मतलब होता है आरोप के जवाब में प्रति आरोप लगाना। इसका ऐसा वातावरण बना है कि देश में कोई ईमानदार आदमी ही नहीं लग रहा। हर व्यक्ति को संदेह संदेह का मतलब होता है शंका की नज़र से देखना। और जो जितने ऊँचे पद पर स्थापित है, उसमें अधिक दोष दिखाए जाते हैं। एक बहुत बड़े आदमी ने मुझसे एक बार कहा था कि इस समय सुखी वही है जो कुछ नहीं करता, जो कुछ भी करेगा उसमें लोग दोष खोजने लगेंगे। देखिए, कहते हैं कि जो कुछ नहीं करता वही सुखी है, जो कुछ भी करेगा उसमें लोग दोष खोजने लगते हैं। उसके सारे गुण भुला दिए जाएँगे और दोषों को बढ़ा चढ़ाकर दिखाया जाने लगेगा। दोष किसमें नहीं होते? देखिए, उसकी अच्छाई जो है उसको भुला दी जाएगी और उसका जो दोष है उसे बढ़ा चढ़ाकर दिखाया जाएगा। पर हम जानते हैं दोष किसमें नहीं होते। यही कारण है कि हर आदमी दोषी अधिक दिख रहा है, गुणी कम या बिल्कुल ही नहीं। स्थिति अगर ऐसी है तो निश्चय ही चिंता का विषय है। आज हम देखते हैं कि हमको दोषी आदमी ज़्यादा और गुणिया तो बिल्कुल ही नहीं दिखाई दे रहे हैं या कम दिखाई दे रहे हैं। अगर ऐसी ही स्थिति रही तो निश्चय ये चिंता का विषय है। क्या यही भारतवर्ष है जिसका सपना तिलक और गांधी ने देखा था?
देखिए, हम पर सवाल है ये तो कि यही भारतवर्ष है जिसका सपना तिलक और गांधी ने देखा था। रविंद्रनाथ ठाकुर और मदन मोहन मालवीय का महान संस्कृत सभ्य भारतवर्ष किसी अतीत के गहवर में डूब गया है। जो उन्होंने सपना देखा था वो आज भारतवर्ष गहवर गहवर यानी एक अतीत के गड्ढे में डूब गया है। गहवर का मतलब गड्ढा होता है। आर्य और द्रविड़, हिंदू और मुसलमान, यूरोपीय और भारतीय आदर्शों की मिलन भूमि महामानव समुद्र क्या सुख ही गया? मेरा मन कहता है ऐसा हो नहीं सकता। हमारे महान मनीषियों के सपनों का भारत है और रहेगा। देखिए, मनीषियों शब्द, मनीषी यानी ज्ञानी, पंडित, उन्होंने उनका जो सपनों का भारत है और रहेगा। यह सही है कि इन दिनों कुछ ऐसा माहौल बना है कि ईमानदारी से मेहनत करके जीविका चलाने वाले निरीह और भोले भोले श्रमजीवी पिस रहे हैं और झूठ तथा फरेब का रोजगार करने वाले फल फूल रहे हैं। यह बात तो सच है। लेखक हमें कहते हैं कि यह बात तो सच है कि माहौल माहौल यानी वातावरण ऐसा है कि मेहनत जो करता है वो पिस रहा है और झूठ और फरेब से जो कर रहा है वो आगे फल फूल रहा है। ईमानदार को मूर्खता का पर्याय समझा जाने लगा है। सच्चाई केवल भीरू और बेबस लोगों के हिस्से पड़ी है। ईमानदार जो है उसे मूर्ख समझा जाता है और सच्चाई सिर्फ भीरू भीरू यानी भीरू का मतलब होता है डरपोक, कायर। सच्चाई सिर्फ कायर और बेबस लोगों के हिस्से में पड़ी है। ऐसी ही स्थिति में जीवन के महान मूल्यों के बारे में लोगों की आस्था ही हिलने लगी है। परंतु ऊपर ऊपर जो कुछ दिखाई दे रहा है वह बहुत ही हाल की मनुष्य निर्मित नीतियों की त्रुटियों की देन है। सदा मनुष्य बुद्धि नई परिस्थितियों का सामना करने के लिए नए सामाजिक विधि निषेधों को बनाती है। उनके ठीक साबित न होने पर उन्हें बदलती है। देखिए, मनुष्य बुद्धि जो है नई परिस्थितियों का सामना करने के लिए सामाजिक विधि निषेधों को तो बनाती है, पर साबित नहीं होते तो उन्हें बदल देती है। नियम कानून सबके लिए बनाए जाते हैं, पर सबके लिए कभी-कभी एक ही नियम सुखकर नहीं होते हैं। कानून और नियम तो सबके लिए बनते हैं, पर सबके लिए एक ही नियम सुखकर नहीं होते हैं। सामाजिक कायदे कानून कभी युग युग से परीक्षित आदर्शों से टकराते हैं। इससे ऊपरी सतह आलोड़ित भी होती है। आलोड़ित मतलब मथना होता है। पहले भी हुआ है और आगे भी होगा। उसे देखकर हताश हो जाना ठीक नहीं है।
भारतवर्ष ने कभी भी भौतिक वस्तुओं के संग्रह को बहुत अधिक महत्व नहीं दिया है। उसकी दृष्टि से मनुष्य के भीतर जो महान आंतरिक तत्व स्थिर भाव से बैठा हुआ है, वही चरम और परम है। लोभ, मोह, काम, क्रोध आदि विकार मनुष्य में स्वाभाविक रूप से विद्यमान रहते हैं, पर उन्हें प्रधान शक्ति मान लेना और अपने मन तथा बुद्धि को उन्हीं के इशारे पर छोड़ देना बहुत निकृष्ट आचरण है। भारतवर्ष ने कभी भी उन्हें उचित नहीं माना। उन्हें सदा संयम के बंधन से बाँध कर रखने का प्रयत्न किया है, परंतु भूख की उपेक्षा नहीं की जा सकती। बीमार के लिए दवा की उपेक्षा नहीं की जा सकती। गुमराह को ठीक रास्ते पर लाने के उपायों की उपेक्षा नहीं की जा सकती। देखिए, लेखक ने आज की स्थिति को कितनी अच्छी रीत से हमें समझाया है। हुआ यह है कि इस देश के कोटि कोटि दरिद्र जनों की हीन अवस्था को दूर करने के लिए ऐसे अनेक कायदे कानून बनाए गए। जो दरिद्र जन है, उनकी हीन अवस्था को दूर करने के लिए का, कायदे और कानून तो बनाए गए, जो कृषि उद्योग, वाणिज्य, शिक्षा और स्वास्थ्य की स्थिति को अधिक उन्नत और सुचारू बनाने के लक्ष्य से प्रेरित है। परंतु जिन लोगों को इन कार्यों में लगना है, उनका मन हर समय पवित्र नहीं होता। अब देखिए, जिन लोगों को इस कार्यों से जुड़ना है, उनका मन हर समय पवित्र नहीं होता है। प्रायः रोजाना वे ही लक्ष्य को भूल जाते हैं और अपनी ही सुख सुविधा की ओर ज़्यादा ध्यान देने लगते हैं। जो लक्ष्य है, उसको भूल कर अपने सुख सुविधा की ओर वो ध्यान देने लगते हैं। व्यक्ति चित्त सब समय आदर्शों का आदर्शों द्वारा चालित नहीं होता। व्यक्ति का चित्त जो है वो हर समय आदर्शों से द्वारा नहीं चालित होता। जितने बड़े पैमाने पर इन क्षेत्रों में मनुष्य की उन्नति के विधान बनाए गए, उतनी ही मात्रा में लोभ मोह जैसे विकार भी विस्तृत होते गए। लक्ष्य की बात भूल गई। आदर्शों को मजाक का विषय बनाया गया और संयम को दकियानुसी मान लिया गया। परिणाम जो होना था वह हो रहा है। यह कुछ थोड़े से लोगों के बढ़ते हुए लोभ का नतीजा है। जो थोड़े से लोग हैं जो लोभ करते हैं, उसी का यह नतीजा है। परंतु इससे भारतवर्ष के पुराने आदर्श और भी अधिक स्पष्ट रूप से महान और उपयोगी दिखाई देने लगे हैं। भारतवर्ष सदा कानून को धर्म के रूप में देखता आ रहा है। आज एकाएक कानून और धर्म में अंतर कर दिया गया है। धर्म को धोखा नहीं दिया जा सकता, कानून को दिया जा सकता है।
देखिए, लेखक हमें कहते हैं कि धर्म को हम धोखा नहीं से दे सकते हैं, पर कानून को हम धोखा दे सकते हैं। यही कारण है कि लोग धर्म भीरु है, यानी धर्म से डरते हैं। वे कानून की त्रुटियों से लाभ उठाने में संकोच नहीं करते और कानून की जो त्रुटियाँ हैं उससे लाभ उठाते हैं। इस बात के पर्याप्त प्रमाण खोजे जा सकते हैं कि समाज के ऊपरी वर्ग में चाहे जो भी होता रहा है, भीतर भीतर भारतवर्ष अब भी यह अनुभव कर रहा है कि धर्म कानून से बड़ी चीज़ है। अब भी सेवा, ईमानदारी, सच्चाई और आध्यात्मिकता के मूल्य बने हुए हैं। वे दब अवश्य गए हैं, लेकिन नष्ट नहीं हुए हैं। देखिए, जो मनुष्य है वह धर्म से डरता है, इसीलिए वजह से वो दब गए हैं पर नष्ट नहीं हुए। आज भी वह मनुष्य से प्रेम करते हैं, महिलाओं का सम्मान करता है, झूठ और चोरी को गलत समझता है, दूसरे को पीड़ा पहुंचाने को पाप समझता है। हर आदमी अपने व्यक्तिगत जीवन में इस बात का अनुभव करता है। समाचार पत्रों में जो भ्रष्टाचार के प्रति इतना आक्रोश है, वह यही साबित करता है कि हम ऐसी चीज़ों को गलत समझते हैं जो समाज से उन तत्वों की प्रतिष्ठा कम करना चाहते हैं जो गलत तरीके से धन या मान संग्रह करते हैं। दोषों का पर्दा दोषों का पर्दाफाश करना बुरी बात नहीं है। अगर किसी में दोष है तो उसका पर्दाफाश करना बुरी बात तो नहीं है, पर बुराई यह मालूम होती है कि किसी के आचरण के गलत पक्ष को उद्घाटित करते समय उसमें रस लिया जाता है और दोषोद्घाटन को एकमात्र कर्तव्य मान लिया जाता है। बुराई में रस लेना बुरी बात है, अच्छाई तो उतना ही रस लेकर उजागर न करना और भी बुरी बात है। देखिए, बुराई में रस लेना बुरी बात तो है, पर अच्छाई को उतना ही रस लेकर उजागर करना यानी उसे बताना, वो नहीं करते हैं, वो और भी बुरी बात मानी जाती है। सैकड़ों घटनाएँ ऐसी घटित है जिन्हें उजागर करने से लोग चित्त में अच्छाई के प्रति अच्छी भावना जागती है। एक बार रेलवे स्टेशन पर टिकट लेते हुए गलती से मैंने दस के बजाय सौ रुपये का नोट दे दिया और मैं जल्दी जल्दी गाड़ी में आकर बैठ गया। थोड़ी देर में टिकट बाबू उन दिनों के सेकंड क्लास के डिब्बे में हर आदमी का चेहरा पहचानता हुआ उपस्थित हुआ। उसने मुझे पहचान लिया और बड़ी विनम्रता के साथ मेरे हाथ में नब्बे रुपये रख दिए और बोला, ये बहुत गल, गलती हो गई थी, आपने भी नहीं देखा, मैंने भी नहीं देखा। उनके चेहरे पर विचित्र संतोष की गरिमा थी। मैं चकित रह गया। देखिए, यहाँ पर हमें एक इंसिडेंट बताया है कि रेलवे स्टेशन पर टिकट लेते हुए गलती से दस रुपये की जगह पर वो सौ रुपये की नोट दे देते हैं और जल्दी जल्दी में गाड़ी में आकर बैठ गए। लेकिन टिकट बाबू जो है वो उन्हें ढूंढते हुए सेकंड क्लास के डब्बे में आते हैं और बाकी के जो नब्बे रुपये हैं, वह उन्हें देते हैं और कहते हैं कि बहुत गलती से हो गया था, आपने भी नहीं देखा था और मैंने भी नहीं देखा था। कैसे कहूँ कि दुनिया में सच्चाई और ईमानदारी लुप्त हो गई है। वैसी अनेक अवांछनीय घटनाएँ भी हुई है, परंतु यह एक घटना ठगी और वंचना की अनेक घटनाओं से अधिक शक्तिशाली है। एक बार मैं बस यात्रा कर रहा था। मेरे साथ मेरी पत्नी और तीन बच्चे भी थे। बस में कुछ खराबी थी, रुक रुक कर चलती थी। गंतव्य से कोई पाँच मील पहले ही एक निर्जन सुनसान स्थान में बस ने जवाब दे दिया। रात के कोई दस बजे होंगे। बस में यात्री घबरा गए। कंडक्टर ऊपर गया और एक साइकिल लेकर चलता बना। लोगों को संदेह हो गया कि हमें धोखा दिया जा रहा है। देखिए, सुनसान स्थान में जब बस बंद हो गई तो वहाँ पर बस के यात्री घबरा जाते हैं और कंडक्टर ऊपर से साइकिल लेकर चलता बनता है। अब लोगों को संदेह संदेह होने लगता है कि हमें धोखा दिया जा रहा है। बस में बैठे लोगों ने तरह तरह की बातें शुरू कर दी। किसी ने कहा, यहाँ डकैती होती है। दो दिन पहले इसी तरह एक बस को लूट लिया गया था। अब यहाँ पर जो बस में घबराए हुए लोग बैठे हैं, वो यही सोचते हैं और अलग अलग तरह की बातें करने लगते हैं कि यहाँ पर डकैती, चोरी होती है, जो दिन दो दिन के पहले ही इस तरह एक बस को लूट लिया गया था। परिवार सहित मैं अकेला ही था। बच्चे पानी पानी चिल्ला रहे थे। पानी का कहीं ठिकाना न था। ऊपर से आदमियों का डर समा गया था। अब देखिए, बच्चे जो है पानी मांग रहे थे, पर यहाँ पर पानी का कहीं पर भी ठिकाना नहीं था। बस जो है सुनसान रास्ते में बंद हो गई थी और ऊपर से आदमियों का भी डर था। कुछ नौजवानों ने ड्राइवर को पकड़कर मारने पीटने का हिसाब बनाया। ड्राइवर के चेहरे पर हवाइयाँ उड़ने लगी। लोगों ने उसे पकड़ लिया। वह बड़े कातर ढंग से मेरी ओर देखने लगा और बोला, हम लोग बस का कोई उपाय कर रहे हैं, बचाइए, ये लोग मारेंगे। देखिए, वो ड्राइवर जो है वो कहने लगता है कि हम कोई ना कोई उपाय कर रहे हैं, मुझे बचा लीजिए वरना ये लोग मुझे मारेंगे। डर तो मेरे मन में भी था, पर उसकी कातर मुद्रा देखकर मैंने यात्रियों को समझाया कि मारना ठीक नहीं है। वैसे डर तो मुझे भी लग रहा था, पर मैंने यात्रियों को समझाया कि हमें इसे मारना नहीं चाहिए, परंतु यात्री इतने घबरा गए कि वे मेरी बात सुनने को तैयार नहीं हुए। कहने लगे, इसकी बातों में मत आइए, धोखा दे रहा है, कंडक्टर को पहले ही डाकुओं के यहाँ भेज दिया है।
तब जो यात्री थे, जो घबराए हुए थे, वो मुझे कहने लगे कि इसकी बातों में मत आइए। इसने बड़ी समझदारी से कंडक्टर को पहले ही डाकू को यहाँ भेज दिया है। मैं भी बहुत भयभीत था, पर ड्राइवर को किसी तरह मारपीट से बचाया। देखिए, डरा हुआ तो मैं भी था, लेकिन ड्राइवर को मैंने किसी तरह से बचा लिया। डेढ़ दो घंटे बीत गए। मेरे बच्चे भोजन और पानी के लिए व्याकुल थे। मेरी और मेरी पत्नी की हालत बहुत बुरी थी। दोनों ने ड्राइवर को मारा तो नहीं, पर उसे बस से उतार कर एक जगह घेर कर रखा। कोई भी दुर्घटना होती है तो पहले ड्राइवर को समाप्त कर देना उन्हें उचित जान पड़ा। ये गिड़गिड़ाने का कोई विशेष असर नहीं पड़ा। इसी समय क्या देखता हूँ कि एक खाली बस चली आ रही है और उस पर हमारा बस कंडक्टर भी बैठा हुआ है। उसने आते ही कहा, अड्डे से नई बस लाया हूँ, इस पर बैठिए। वह बस चलाने लायक नहीं है। फिर मेरे पास एक लोटे में पानी और थोड़ा दूध लेकर आया और बोला, पंडित जी, बच्चों का रोना मुझसे देखा नहीं गया। वही दूध मिल गया, थोड़ा लेता आया। यात्रियों में फिर जान आई। सबने उसे धन्यवाद दिया। ड्राइवर से माफ़ी मांगी और बारह बजे से पहले ही सब लोग उस अड्डे से, बस अड्डे पहुँच गए। देखिए, जो ड्राइवर साइकिल लेकर चला गया, जो कंडक्टर साइकिल लेकर चला गया था, वो दूसरी बस लेने गया था, पर यहाँ पर भयभीत लोगों के मन में दूसरी दूसरी सोच आने लगी थी। कैसे कहूँ कि मनुष्यता एकदम समाप्त हो गई, कैसे कहूँ कि लोगों में दया माया रह ही नहीं गई। जीवन में न जाने कितनी ऐसी घटनाएँ हुई है जिन्हें मैं भूल नहीं सकता। ठगा भी गया हूँ, धोखा भी खाया है, परंतु बहुत कम स्थलों पर विश्वासघात नाम की चीज़ मिलती है। केवल उन्हीं बातों का हिसाब रखो जिनमें धोखा खाया है, तो जीवन कष्टकर हो जाएगा। परंतु ऐसी घटनाएँ भी बहुत कम नहीं हैं जब लोगों ने अकारण सहायता की है। लेखक हमें समझाते हैं कि मैंने मुझे ठगा भी गया है, धोखा भी खाया है और विश्वास विश्वासघात भी हुआ है, पर ऐसी भी घटनाएँ हैं कि जिसमें अकारण मुझे सहायताएँ भी मिली है, निराश मन को ढाढ़स दिया है और हिम्मत बंधाई है। कविवर रविंद्रनाथ ठाकुर ने अपने एक प्रार्थना गीत में भगवान से प्रार्थना की थी कि संसार में केवल नुकसान ही उठाना पड़े तो धोखा ही खाना पड़े, तो ऐसे अवसरों में पर भी हे प्रभु मुझे ऐसी शक्ति दो कि मैं तुम्हारे ऊपर संदेह न करूँ। अगर ऐसे हालात आते भी हैं तो मैं हे प्रभु आप पर संदेह ना करूँ। मनुष्य की बनाई विधियाँ गलत नतीजे तक पहुँच रही है तो इन्हें बदलना होगा।
वस्तुतः आए दिन इन्हें बदला ही जा रहा है, लेकिन अब भी आशा की ज्योति बुझी नहीं है। महान भारतवर्ष को पाने की संभावना बनी हुई है, बनी रहेगी। मेरे मन निराश होने की ज़रूरत नहीं है। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी हमें कहते हैं कि जो महान भारतवर्ष की संभावना बनाई है हमने उसे पाने की, वो बनी रहेगी। हमें निराश नहीं होना चाहिए। Thank you for watching.